हेलो वीट्व फैमली आप सबका स्वागत है इस विडियो में तो दोस्तो अगर आप एक EFM WhatsApp पूजर है तो इस विडियो का आप कम्फिलीट वाच की दिगा है दोस्तो इस विडियो में हम आपको बताएं कि EFM WhatsApp में एक बहुत ही कमाल का अपडेट आए है और यह update हर FM WhatsApp users को काफी पसंद आगा तो चली दोस्तो इस वीडियो में सिखते कि FM WhatsApp का वो कौन सा update है और इस से एक FM WhatsApp users को क्या-क्या benefit मिलेगा तो दोस्तो अगर आप एक FM WhatsApp user है तो इस वीडियो को एक लाइक कर दीजी क्योंकि वीडियो बहुत ही इंट्रेस्टिंग होने वाला अचली फिर्मट्यू को शुरू करते हैं दोस्तो सबसे पहले आपको अपने मुआल फोन में FM WhatsApp अप्रिकेशन को अपिन करना है जैसे कि आप देख सकते स्क्रीन पे अब देखें दोस्तो त्रीडर्ट के अप्शन पे आप जैसे किलिक करोगे setting पर click करोगे और account option पर click करोगे तो यहाँ पर एक option में आपको privacy का इस पर जैसे आप click करोगे तो दोस्तो देखी यहाँ पर लिखा हुआ last scene and all line दोस्तो ध्यान देने वाली बात यह है कि पहले यहाँ पर लिखा हुआ था last scene लेकिन दोस्तो इसमें एक चीज़ और add कर दिया गया वह है add all line तो इस पर आप जैसे click करोगे तो यहाँ पर देखने को मिलता है who can see my last scene, who can see which I am all line तो यहाँ पर इस तरीका से देखने को मिलता है तो दोस्तो इस feature का क्या use है और इस से एक fm watch से users को क्या-क्या benefit मिलेगा तो देखिए दोस्तो अगर आप किसी से chat करते है online में तो आपके phone में और जिससे आप chat करते हैं उसके phone में भी online show होता है लेकिन अगर आप यह चाहते हो कि जिससे आप chat करते हैं उसके phone में आपका phone का online show नहीं हो तो आप इस setting को on करके अब जो है ये feature का use कर सकते हैं जैसे देखी दोस्तों यहाँ पे लिखा हुआ है who can see my last scene अब क्या होगा दोस्तों कि जैसे आप इस पे nobody का option पे क्लिक कर दोगे तो आपके whatsapp का last scene किसी को नहीं दिखेगा आपके whatsapp में जितने भी person है उनसा भी person को आपके whatsapp का last scene नहीं दिखेगा अब आप जितने time तक आप online होगे या offline होगे वो last scene किसी भी person के whatsapp पे so नहीं होगा तो ये इसका benefit है उसके बाद देखे दोस्तों यहाँ पे अगर आप क्लिक कर दे तो some as last scene इसके क्लिक करोगे तो क्या होगा दोस्तों कि को भी person से आप chat करोगे तो उस person के जो है whatsapp में आपके whatsapp का online show नहीं होगा तो दोस्तों इससे दो benefit है पहला यह है कि आपके whatsapp का ना तो last scene सो होगा और दूसरा benefit है कि आप जिससे भी chat करोगे इस feature का on करके तो आपके WhatsApp का online show नहीं होगा तो अब आप इस चीस से बच जाओगे कि आपके WhatsApp के ना तो कोई last scene चेक कर पाएगा और ना ही आपके WhatsApp के कोई online चेक कर पाएगा तो बहुत useful है दोस्तों यह setting तो आप इस setting के बारे में आपका कहा रहा है कमेंट में बताएगा और इस वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट में जरूर बताएगा और यह वीडियो आपको पसानते इस वीडियो को लाइक केजिए और हमारे YouTube फैमली मेंबर्स में जोरने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेसान को आउन कर लिए तक अन्यावरे सब वीडियो का नोटिफिकेसान आपको टाइम टू टाइम मिलते है और आश्यको कोई वीडियो में जाहले दोस्तों इस वीडियो में जाहिं बंदिमांत